तो मेरी oshi no ko की पिछली वीडियो को आप सबने बिल्कुल भी प्यार नहीं दिया, लेकिन फिर भी मैं इस एनिमे को एक और मौका दूंगा अपने चैनल पे। तो हाँ, आज की वीडियो में हम एक्वा के लाइफ के बारे में बात करने वाले हैं। हाँ, वही जो हमारी स्टार आई है, उसका जो बेटा एक्वा है, उसके बारे में सब कुछ जानेंगे, उसके previous life से लेकर अभी वो फिलहाल एनिमे में क्या कर रहा है। तो बेसिकली यहाँ मांगा से कोई स्पॉइलर नहीं होगा, तो आराम से देख सकते हो इस वीडियो को। बस एनिमे में जो भी दिखाया गया है वो सब मैं आपको बता दूंगा। तो फिर वेट किसका कर रहे हैं, let's rock and roll into the video. तो हम सब जानते हैं कि एक्वा आई का बेटा है, लेकिन आई का बेटा होने से पहले उसका एक previous life था जहां वो एक डॉक्टर था। उसका नाम डॉक्टर गरो हुआ करता था। वो वन पंच मैन वाला गारू है, वो नहीं, ये अलग है। अब डॉक्टर गरो अपनी एक पेशेंट से काफी क्लोज था, जो कि एक 12 साल की लड़की थी और उसका नाम सरीना था। सरीना की वजह से ही डॉक्टर को आई के बारे में पता लगा था एंड सरीना की मौत के बाद डॉक्टर भी आई के एक बहुत बड़े फैन बन चुके थे। फास्ट फॉरवर्ड, आई उसके हॉस्पिटल में आती है क्योंकि वो प्रेग्नेंट थी और यहाँ डॉक्टर वचन लेता है कि मैं आई का देखभाल पूरे तन मन और धन से करेगा।
मेरा वचन ही है शासन।
लेकिन आई के डिलीवरी के दिन ही डॉक्टर को मार दिया जाता है, बेसिकली आई के एक स्टॉकर फैन के द्वारा। बट इसके बावजूद भी आई आराम से डिलीवरी करती है, जहां उसको ट्विन बच्चे होते हैं, एक लड़का जिसका नाम पड़ता है एक्वा, और एक्वा और कोई नहीं बल्कि डॉक्टर गरौ है, जिसके पास अपना पूरा नॉलेज है पिछले लाइफ का, पुनर्जन्म हो गया है इधर। और लड़की का नाम रूबी रखा जाता है, जो कि और कोई नहीं बल्कि सरीना थी। जी हाँ, जो डॉक्टर के पेशेंट थे, और सरीना के पास भी अपने पिछले लाइफ की सारी नॉलेज है। तो अब जबकि आप बेसिक प्रेमिस जान चुके हो, चलिए हम जानते हैं एक्वा के लाइफ में आगे क्या क्या हुआ। अब हाँ, मुझे पता है ये सारी बातें मैंने पिछले वीडियो में बता रखी थी, लेकिन क्या मतलब कि मैं वॉच टाइम बढ़ाने के लिए ये सब बातें दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। नहीं नहीं, मुझे अपने सब्सक्राइबर्स की चिंता है, उन्हें बहुत ही अच्छी सी वीडियो देना है, इसके लिए मैं वापस से रिपीट किया सब कुछ।
चल झूठा।
खैर, तो अगर हम एक्वा की लाइफ में आते हैं तो यहाँ जो सबसे ट्रेजिक इंसिडेंट होता है वो है आई की मौत। आई की मौत के बाद हम एक्वा को अपनी माँ की फ्यूनरल को अटेंड करते हुए देख पाते हैं। यहाँ एक्वा हमें पहली बार आयानो कोजी की वाइब्स देता है। वो अपना सारा दिमाग लगा के डिड्यूस करता है आई को जिस stalker ने मारा था उसको आई के अपार्टमेंट का नया एड्रेस और किसी ने नहीं बल्कि एक्वा के बाप ने बताया था। तो ऐसे में एक्वा ठान लिया कि वो अपने बाप को ढूंढ के रहेगा कि कौन है वो बंदा जिसने आई को मारा, और इसके लिए वो उसे सजा देगा। ये हमें कहीं सुना सुना लग रहा है। अब एक्वा अपने बाप को ढूंढने के लिए ताइशी नाम के एक डायरेक्टर के साथ काम करने लग गया। ऐसा क्यों? वेल, एक्वा को पता था कि उसका जो भी बाप है वो entertainment इंडस्ट्री से ही कहीं ना कहीं जुड़ा है। तो ताइशी एक डायरेक्टर है, उसके साथ अगर एक्वा काम करेगा तो वो भी entertainment इंडस्ट्री से जुड़ा रहेगा, वहां पे छानबीन कर पाएगा। समझ रहे होगे आप लोग मैं क्या कहना चाहता हूं। एक्वा का यहाँ प्लान था कि उसे जिस किसी पे भी शक होगा वो उसका किसी तरह से डीएनए सैंपल ले लेगा, अपने से मैच करा लेगा, इससे उसे पता लग जाएगा कि वो उसका बाप है या नहीं।
तो अब जबकि आपको अक्वा का मकसद पता चल चुका है, चलिए हम थोड़ा सा उसके टीनेज लाइफ पे आते हैं। तो अक्वा की जो बहन रूबी है, उसे भी अपनी माँ की तरह एक आइडल बनना है और ऐसे में वो यूटो हाई स्कूल में एडमिशन लिए, जहां वो परफॉर्मिंग आर्ट्स वगैरह सीखेगी। अब क्योंकि एक्वा अपनी बहन को लेकर काफी प्रोटेक्टिव है, तो ऐसे में वो भी उसी स्कूल में एडमिशन लेता है, लेकिन जनरल कोर्स में, परफॉर्मिंग आर्ट्स में नहीं। अक्वा को एक्टिंग वगैरह में कोई भी इंटरेस्ट नहीं है, लेकिन फिर भी वो डायरेक्टर टाइशी के साथ बैकग्राउंड में काम करता है। किस चीज पे? वेल, वीडियो एडिटिंग वगैरह का। अब इसी स्कूल में अक्वा को वही जीनियस चाइल्ड एक्टर काना अरिमा मिल जाती है। हाँ हाँ, वही चाइल्ड एक्टर जो कि बेकिंग सोडा को आराम से चाट लेती थी और 10 सेकंड के अंदर रो सकती थी। अब ये बेकिंग सोडा वाली बात इतनी इंपॉर्टेंट नहीं थी, लेकिन मैंने आपको बता दिया। अब अरिमा अक्वा को देखकर काफी खुश होती है और वो लिटरली उसके पीछे ही पड़ जाती है, मतलब उसके साथ वो ताइशी डायरेक्टर के घर तक आ जाती है। तो बात वगैरह करके ये तीनों खाना खाते हैं, जहां अरिमा बताती है कि वो एक शो का हिस्सा है जिसका नाम है I will go with sweet today, ऐसा ही कुछ नाम है। ये शो बेसिकली एक मांगा का टीवी अडेप्टेशन है, मतलब हम एनिमे के अंदर एक मांगा के टीवी अडेप्टेशन को देख रहे हैं। देख रहा है विनोद, इंसेप्शन चल रहा है इधर।
वाह क्या सीन है।
अरिमा अक्वा को इस ड्रामा में एक stalker का रोल प्ले करने को ऑफर करती है, लेकिन अक्वा इसे तुरंत ही रिजेक्ट कर देता है। बातों बातों में अक्वा को पता चलता है कि इस शो का प्रोड्यूसर है मसाया काबुरागी, और ये जानते ही अक्वा इस शो में एक्टिंग करने के लिए हाँ कर देता है। अब आप सोच रहे होंगे अक्वा ऐसा क्यों किया? वेल, यहाँ हमें एक फ्लैशबैक दिखाया जाता है जहां हमें पता चलता है कि आई के मरने के बाद अक्वा उसके तीनों फोन को खंगाल रहा था। एक तो पर्सनल फोन था, देन एक प्रोफेशनल फोन था, लेकिन एक सीक्रेट फोन था जो कि काफी पुराने जमाने का था। जी हाँ, इस फोन का पासवर्ड निकालने के चक्कर में अक्वा को बहुत ज्यादा पापड़ बेलने पड़े थे। मतलब उसे यह तक नहीं पता था कि पासवर्ड का लेंथ कितना है। इनफैक्ट अगर आप इसमें गलत पासवर्ड डालते हो तो 30 सेकंड तक आप पासवर्ड डाल नहीं पाओगे। तो ऐसे में अक्वा को 4 साल लग गए इस फोन के पासवर्ड को डिकोड करने में। और कितना अटेम्प्ट्स लगा? आई थिंक पैंतालीस हजार पांच सौ दस अटेम्प्ट्स के बाद अक्वा फाइनली इस फोन को अनलॉक कर पाया। बाप रे, सुन के ही लग रहा है कितना टाइम लग गया। भाई प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, 200 के पहुंचने में मुझे इतना टाइम नहीं लेना है, जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। और जब सब्सक्राइब कर ही रहे हो तो Discord को भी चेकआउट कर लो, वहां बहुत मौज करते हैं अपन। लिंक Instagram का भी डिस्क्रिप्शन में है, वो भी देख लेना। हर वीडियो में बोलता हूँ फिर भी आप लोग नहीं जाते, प्लीज कर दो ये सारे काम। कमिंग बैक टू वीडियो, जब वो फोन फाइनली अनलॉक हुआ तो उसमें कई सारे ईमेल्स थे, कॉन्टैक्ट्स थे। उसी में से एक कॉन्टैक्ट था मसाया काबुरागी का। तो ऐसे में अक्वा सेट पे पहुंचता है, अच्छी एक्टिंग वगैरह करता है, और यहाँ प्रोड्यूसर एक सिगरेट फूकता है तो वो उसका बड निकाल लेता है जिससे वो डीएनए टेस्ट कर ले एंड देन टेस्टिंग के लिए इस बड को भेज देता है। बट अनफॉर्चुनेटली प्रोड्यूसर का जो डीएनए था वो अक्वा से मैच नहीं करता, यानी कि प्रोड्यूसर उसका बाप नहीं है। खैर, तो ये सब होने के बाद जब सीरीज लॉन्च हो जाती है तो थोड़ी बहुत सक्सेस हो जाती है। पहले तो बहुत खराब रेटिंग थी, लेकिन बाद में थोड़ा अच्छा करती है शो। तो ये लोग सक्सेस पार्टी में होते हैं और वहां अक्वा की मुलाकात अगेन इस प्रोड्यूसर से होती है। ये प्रोड्यूसर अक्वा को देख के कहता है कि तुम्हारी शक्ल आई यानी तुम्हारी माँ से बहुत मिलती जुलती है। प्रोड्यूसर कहता है कि उसने आई को करीब से कई बार देखा है और वो ऐसा इसलिए कर पाया था क्योंकि वो आई का एक मिडिल मैन था, यानी कि उसको क्लाइंट्स वगैरह से मिलवाता था। मसाया काबुरागी बताता है कि आई यहाँ एक ऐसे इंसान से मिलती थी जिसके बारे में एजेंसी तक को पता नहीं था, शायद वही उसका सीक्रेट बॉयफ्रेंड था। अब ऑब्वियसली AQUA को जानना था कि वो सीक्रेट आदमी कौन है, लेकिन मसाया कहता है कि उसके बारे में मुझे भी नहीं पता, लेकिन मेरे पास कुछ और इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, वो मैं तुम्हें तब दूंगा जब तुम मेरे रियलिटी शो में काम करोगे। तो ना चाहते हुए भी AQUA को यहाँ उसके रियलिटी शो का हिस्सा बनना पड़ता है। इस शो का नाम है my love with a star begin now, और ये बेसिकली उसी तरह का रियलिटी शो है जहां लड़के होंगे, लड़कियां होंगे, उनके बीच रिलेशन बनेगा। वो देखते हैं ना स्प्लिट्स विला <laughs> जैसा टाइप का कुछ, मतलब ऐसा नहीं, ये प्रॉपर डेटिंग टाइप का शो था, तो वैसा ही कुछ समझ लो। इस शो में छह एक्टर्स थे और मैं सबके बारे में आपको डिटेल में नहीं बताऊंगा, लेकिन हाँ मैं सबके नाम आपको जरूर बता देता हूं। तो फर्स्ट एक्टर इज यूको सुमी, जो कि एक first year high school student है और एक मॉडल है। सेकंड इज नोबोयुकी कुमानो, जो कि एक second year high school student है और जिसको डांस करना पसंद है। थर्ड इज अकाने कुरोकावा, जो कि एक second year high school student है और एक एक्टर है। फोर्थ इज मेमचो, जो कि एक third year high school student है और एक यूट्यूबर भी है, बिल्कुल मेरी तरह, लेकिन उसके तीन लाख से भी ज्यादा सब्सक्राइबर हैं और मेरे तो 150 के भी नहीं हुए, तो कर दो यार सब्सक्राइब। नेक्स्ट है केंगो मोरीमोतो, जो कि एक third year high school student है और एक बैंड में है। और लास्ट जो हमारा बचा है वो है AQUA, जिसके बारे में बताने की मुझे कोई जरूरत नहीं है। अब अरिमा AQUA को इस शो पे देख के काफी अपसेट हो जाती है, क्योंकि ऑब्वियसली अरिमा के दिल में AQUA के लिए कुछ कुछ तो होता है और ये डेटिंग जैसा शो है, तो ऑब्वियसली वो AQUA को वहां देखना नहीं चाहेगी। तेज हो आप लोग यार, मेरे ऑडियंस हो, इतने हाई आईक्यू वाले, समझ ही गए होगे ये सब कनेक्शन। अब हम सब AQUA की पर्सनालिटी को जानते हैं कि उसे ये सब शोज पसंद नहीं है, लेकिन वो शो में एक्ट ऐसे करता है एज if उसे बहुत मजा आ रहा है। अब इस शो के अंदर काफी सारी चीजें होती है, फालतू की बातें, लेकिन मैं आपको यहाँ सिर्फ मेन पॉइंट बता देता हूँ। तो अकाना एक स्ट्रगलिंग एक्टर है जिसे इस शो में बहुत ज्यादा स्क्रीन टाइम नहीं मिला, तो ऐसे में उसकी एजेंसी उससे गुस्सा है और उसके मैनेजर को उसके बदले में माफी मांगनी पड़ी। तो ऐसे में अकाने को एक क्रू मेंबर सजेशन देता है कि अगर तुम्हें स्क्रीन टाइम चाहिए तो तुम किसी एक कपल को इस शो में सेपरेट कर दो, ऐसे में कलेश होगा, स्क्रीन टाइम मिलेगा। समझ रहे हो, कलेश में हमेशा स्क्रीन टाइम मिलता है। क्यों बिग बॉस?
मैं आ जाऊं क्या?
सॉरी सॉरी सलमान भाई, फुटपाथ पे मुझे सेफ रहना है और अभी तो मैंने विवेक ओबराय के साथ भी फोटो खिंचवा लिया, मैं गया पक्का। कमिंग बैक टू स्टोरी, तो ऐसे में अकाने किंगो और यूकी को अलग करने का सोचती है। तो इसके बाद यहाँ कुछ कुछ डेली सोप्स वाले ट्विस्ट्स आते हैं, मुझे पता है आप लोग को भी इसमें इंटरेस्ट नहीं होगा। यहाँ बस मेन पॉइंट ये होता है कि गलती से यूको के चेहरे पे अकाने से एक कट लग जाता है और यहीं पे शूटिंग रोक दी जाती है। लेकिन इसके बाद यूकी अकाने को गले लगाती है और उसे माफ कर देती है कि उसे भी पता था कि गलती से ये सब हुआ है, गाल पे कट लगा है। हैप्पी एंडिंग है, राइट? शायद नहीं, क्योंकि शो वाले एकदम बिग बॉस जैसे हैं। सॉरी सॉरी, बिग बॉस जैसे नहीं, बिग बॉस नहीं बोलना,
मुझे बड़ा मजा आता है जब कोई डरता है।
शो वाले एकदम हरामी हैं ये बोल सकता हूं, क्योंकि वो लोग जो मिलाप वाला पार्ट था बाद में माफ कर देने वाला वो नहीं दिखाते, बस कट लगने वाला तक पार्ट दिखाते हैं। तो ऐसे में अकाने को मिलने लग जाता है हेट ऑडियंस से, वो इस हेट को झेल नहीं पाती, इनफैक्ट शो से भी बाहर जाती है। वो लिटरली डिप्रेशन में जा चुकी थी। और आप पूछोगे कि भैया वो मेन जो रॉ फुटेज था उसको वायरल क्यों नहीं कर दी? शो के कॉन्ट्रैक्ट में था कि आप रॉ फुटेजेस वगैरह का इस्तेमाल कहीं भी ऑनलाइन नहीं कर सकते। अकाने इतनी उदास हो गई थी कि वो ब्रिज से कूदने का सोचती है, लेकिन यहाँ पे अपना अक्वा उसे बचाता है। तो इसके बाद अक्वा और शो के जो बाकी एक्टर्स थे वो लोग मिलकर डिसाइड करते हैं कि वो लोग अकाने को बचाएंगे, मतलब जिस सिचुएशन में फंसी है उससे बाहर निकालेंगे। कैसे? अक्वा के वीडियो एडिटिंग स्किल्स का इस्तेमाल करके। तो अक्वा किसी तरह रॉ फुटेज को हथियाता है, देन उसको एडिट करता है, जिससे हमें पता चल जाता है कि भैया दोनों मिल चुके थे, वो कट गलती से लगा था, और उसको मेम चो के ट्विटर पे पब्लिक कर देता है। तो ऐसे में ये वीडियो हो जाती है वायरल, सभी लोग समझ जाते हैं, हेट पूरी तरह खत्म नहीं होता लेकिन हाँ कुछ हद तक कम जरूर हो जाता है, और अकाने इस शो में री एंट्री लेती है। खैर तो अकाने की शो पे री एंट्री हो चुकी है, जिसके बाद एक दिन यूकी और मेम चो अक्वा से पूछती है कि उसकी ड्रीम गर्ल कौन है। अक्वा डिस्क्राइब करता है कि मेरी ड्रीम गर्ल ऐसी होनी चाहिए, और इन चीजों को सुनकर मेम चो कहीं ना कहीं पता लगा लेती है ये जो डिस्क्रिप्शन दे रहा है वो कहीं ना कहीं आई जैसा है। अब ये जानते ही अकाने तुरंत अपने घर पे जाती है, आई के बारे में भर भर के रिसर्च करती है, एकदम पूरा एफर्ट डाल के, ताकि वो खुद को शो में आई की तरह दिखा सके। तो उसके बाद जब नेक्स्ट शूटिंग चालू होता है तो यहाँ अकाने एकदम से आई की तरह दिखती है, और अक्वा भी देख के एकदम शॉक्ड था कि ये इतनी अच्छी एक्टिंग कैसे कर रही है, मतलब ऐसा बिहेव कैसे कर ले रही है यार, उसके आईज तक में स्टार बन गए थे आई की तरह, इतना कॉपी कैसे। तो इसके बाद अकाने की एक्टिंग को काफी प्रेज किया जाने लगता है, उसका शो में अच्छा सब कुछ होने लग जाता है, और अक्वा उसे पूछता है कि वो इतनी परफेक्ट सब कुछ कैसे कर रही है, मतलब आई को मिमिक कैसे कर पा रही है। अकाने बताती है कि वो आई के ऊपर बहुत ज्यादा रिसर्च करी है और उसको अपने पर्सनालिटी में काइंड ऑफ ढाल ली है, अपना एक टेक ली है। ऐसे में वो आई के बारे में काफी कुछ अजम्पशंस भी बना रही है, जैसे कि उसका एक अजम्पशन था कि आई का जरूर एक सीक्रेट चाइल्ड होगा। अरे भैया ये अजम्पशन तो सही है, अक्वा ही उसका सीक्रेट चाइल्ड है। हाँ हाँ मुझे पता है एक और उसकी बेटी है, लेकिन अक्वा भी तो है सीक्रेट चाइल्ड। अक्वा ये सब देखकर एकदम शॉक में था और वो अकाने से पूछता है कि वो आई को किस कदर जानती है। तो ऐसे में अकाने आई की आवाज में, मतलब आई की तरह बोलती है कि मैं उसके बारे में सब जानती हूँ। खैर तो अब शो का एंड आ चुका था और ऐसे में अक्वा और अकाने वर्क कपल बन चुके थे, वो लोग एक दूसरे को किस भी करते हैं। अब आप पूछोगे वर्क कपल क्या होता है? वेल, जैसे Instagram पे हमें दिखाना है कि हम दोनों कपल है तो साथ में फोटो खिंचवाएंगे, इंस्टा पे डालेंगे, सोशल मीडिया पे डालेंगे, कहीं बाहर जाएंगे तो साथ में जाएंगे, मतलब एक्चुअल में कपल नहीं है लेकिन शो के लिए, वर्क के लिए हम कपल की तरह दिखेंगे, दुनिया को यही लगेगा कि हम कपल है। समझ रहे हो, आजकल बहुत करते हैं एक्टर्स लोग भी ऐसा। अब यहाँ वर्क कपल बनने के पीछे अक्वा का भी एक सेल्फिश मोटिव था, और वो ये कि अक्वा देखा कि अकाने इतने कम दिन में आई के कैरेक्टर को इस तरह ढाल ली है, लिटरली उसके बारे में इतना कुछ पता की है जितना अक्वा पर्सनली आई को जान के भी पता नहीं कर पाया था। तो ऐसे में अकाने कहीं ना कहीं अक्वा को उसके बाप को खोजने में मदद कर सकती है। भैया साथ में रहो, साथ में रहेंगे तभी तो उसका फायदा उठा पाएंगे। अब आपको याद होगा कि वो प्रोड्यूसर बोला था कि जब शो खत्म हो जाएगा तो वो अक्वा को आई के बारे में कुछ बताएगा। वेल वो कहता है कि एक हफ्ते के बाद मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगा। तो एक हफ्ते के बाद दोनों मिलते हैं और यहाँ पे वो कुछ बातें आक्वा को आई के बारे में बताता है। तो प्रोड्यूसर बेसिकली बताता है कि अपने इनिशियल डेज में जो आई थी वो बहुत ही प्रोफेशनल नहीं थी, उसकी ड्रेसिंग सेंस अजीब सी थी, उसका टेम्पर हाई था, मतलब उसके अंदर काफी इश्यूज थे। तो ऐसे में प्रोड्यूसर उसे वर्कशॉप के लिए एक थिएटर कंपनी में भेज दिया था। ये वही थिएटर कंपनी है जिसमें ये प्रोड्यूसर भी एज ए मेंबर काम कर चुका था। उस थिएटर कंपनी का नाम है लाला लाई, जिसकी करंटली अकाने एक मेंबर है। अब ये थिएटर इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि उसी जगह पे आई को प्यार हुआ था, जिसके बाद वो कंप्लीटली बदल गई, यानी कि वो फ्रेंडली हो गई, प्रोफेशनल हो गई, ऑब्वियसली थिएटर में भी सीख रही थी, एंड उसका हमें नया रूप देखने को मिला जिसे हम सब ने देखा है, जिसमें वो बहुत ही प्यारी थी। अब प्रोड्यूसर को ऑफकोर्स उस इंसान का नाम नहीं पता था जिससे आई प्यार में पड़ गई थी, लेकिन वो कहता है कि मैं तुम्हें थिएटर के लीडर से मिलवा दूंगा, तुम उससे बातचीत कर लेना। अब आप पूछोगे प्रोड्यूसर ऐसा क्यों कर रहा है? वेल, क्योंकि उसे आक्वा के अंदर एक टैलेंट दिखता है एक्टिंग का और वो उसे यूटिलाइज करना चाहता है अपने शोज में। अब यहां से हम थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी प्रोडक्शंस पे आते हैं। हम सब जानते हैं कि स्ट्रॉबेरी प्रोडक्शन ने अरिमा को एज एन आइडल साइन कर लिया है और यहाँ वो मेमचो को भी एज एन आइडल साइन कर लेते हैं क्योंकि मेमचो को भी आइडल बनना था। आक्वा ऑफर करता है, साइनिंग हो जाता है, ज्यादा कुछ इसमें डिस्कस करने का है नहीं। इनके ग्रुप का नाम भी बी कोमाची पड़ता है और देखा जाए तो इसमें अरिमा है, रूबी है और मेमचो है, और ये तीनों मिलकर परफॉर्म करने के लिए जापान फिल्म फेस्टिवल के लिए एकदम तैयारी करने लगती हैं। इसमें इनकी मदद करता है पियोन, जी हाँ वही यूट्यूबर जो कि अरिमा को और रूबी को नचाया था अपने चैनल पे एक घंटा। ये सुनने में थोड़ा गलत लग रहा है, नचाया नहीं था, कार्डियो करवाया था, अब सही है। लेकिन अरिमा यहाँ आक्वा से चिरी हुई है क्योंकि वो अकाने के साथ रिलेशनशिप में है। ऑब्वियसली अरिमा के दिल में आक्वा के लिए कुछ कुछ होता है, लेकिन तुम लोग ये सब कहां समझ पाओगे। सिंगल लोग Discord पे आ जाओ, सिंगलों का वहां मैंने फौज बनाया है, सब सिंगल्स मिलके एक साथ बात करेंगे और पता नहीं कहीं आप मिंगल भी हो जाओ। नहीं, ये सब सर्विस में नहीं देता Discord पे, लेकिन मौज जरूर करवाता हूं सिंगल्स को, तो आ जाओ Discord पे। एनीवे, सेल्फ प्रमोशन असाइड, यहाँ पे ये तीनों बहुत मेहनत करती हैं और यहाँ पे अरिमा पियोन को काइंड ऑफ लाइक भी करने लग जाती है। क्यों? क्योंकि पियोन को अरिमा के लाइक्स और डिसलाइक्स के बारे में काफी कुछ पता था। खैर, तो जब ये सब चीज चल रहा था तो हम एक बहुत ही अजीब चीज नोटिस कर पाते हैं। पियोन को बेसिकली हम एक कमरे के बाहर खड़ा देखते हैं जहां वो असली पियोन से बातें कर रहा था। इसका मतलब समझे थे, यहाँ पे जो प्रैक्टिसिंग चल रहा है, यहाँ पे जो मास्क के पीछे पियोन है वो पियोन नहीं बल्कि कोई और है। अब ये तो ऑब्वियस है कि वो कौन है, अपना आक्वा। खैर, तो अब यहाँ से बी कोमाची के परफॉर्मेंस वाले कुछ सीन्स आते हैं जिसे मैं स्किप कर दूंगा क्योंकि ऑब्वियसली परफॉर्मेंस पे हम क्या ही बात करें, ये वीडियो आक्वा के बारे में है। लेकिन यहाँ मैं आपको परफॉर्मेंस के बारे में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आक्वा भी इस परफॉर्मेंस को देखने गया था और ऑडियंस में वो काइंड ऑफ अपना ही एक परफॉर्मेंस दे दिया था। खैर, तो परफॉर्मेंस ठीक ठाक रहता है और सब लोग जब घर जा रहे होते हैं तो आक्वा की मॉम जो फिलहाल उसका ख्याल रखती है वो उससे पूछती है कि तुम्हारा अकाने के साथ चल क्या रहा है। आक्वा बताता है कि भैया हम लोग सिर्फ वर्क रिलेशन में है, इससे ज्यादा और कुछ नहीं है। अब ये सुनकर अपनी आरिमा बहुत खुश होती है क्योंकि ऑब्वियसली आक्वा अकाने के प्यार में नहीं गिरा है, ये खुद गिरी हुई है उसके प्यार में लेकिन एटीट्यूड देखो बंदी का। वैसे पियोन को भी वो इसलिए लाइक कर रही थी क्योंकि पियोन तो मास्क के पीछे था ही नहीं ना, एक्वा था, उसे हमेशा से एक्वा ही पसंद है। अब एनिमे जितने एपिसोड्स आए हैं उसके एंडिंग में एक्वा को एक और मांगा अडेप्टेशन का ऑफर आता है। उस मांगा का नाम क्या था? टोक्यो रिवेंजर्स? नहीं नहीं, ये तो फ्यूचर के लिए है। टोक्यो ब्लेड, हाँ टोक्यो ब्लेड नाम था। इस अडेप्टेशन में अकाने प्रिंसेस साया का रोल करेगी और एक्वा मेन लीड बनेगा जो कि है टोकी। तो यहाँ पे एक्वा की कहानी खत्म हो जाती है वहां तक जितना एनिमे में दिखाया गया है, लेकिन मांगा में कहानी आगे बढ़ चुकी है। इनफैक्ट मुझे ये भी पता है कि एक्वा का बाप कौन है, बता दूं? नहीं नहीं, इसमें नहीं बताऊंगा, किसी और वीडियो में बताऊंगा जिसमें मांगा को डिस्कस करेंगे, स्पॉयलर्स को डिस्कस करेंगे, क्योंकि स्टोरी आगे और भी क्रेजी होती जाएगी। देखो मैं दूसरा मौका दे रहा हूं oshi no ko को, अगर इस बार अच्छा रिस्पॉन्स नहीं आता है तो इस चैनल से oshi no ko का नामो निशान मिटा दूंगा मैं। रिस्पॉन्स कैसे पता चलेगा? ट्वेंटी के लाइक्स होने चाहिए इस वीडियो पे, समझ रहे हो? और व्यूज जो है जितने सब्सक्राइबर्स है कम से कम उतने होने चाहिए। तो ये दो चीज हो जाती है तो मैं समझ जाऊंगा कि भैया नहीं, आप लोगों को पसंद आ रही है oshi no ko की वीडियो तो और भी वीडियोस डालूंगा, वरना खलास। तो इसलिए वीडियो को लाइक कर दो, अपने दोस्तों के साथ शेयर करो, उनसे भी लाइक करवाओ, फिर उनको बोलो अपने दोस्तों से शेयर करे, वो उनसे लाइक करवाए, समझ रहे हो? एक पैटर्न बनाओ, चेन, एमएलएम नहीं है ये, ये अच्छा चेन है, लाइक करने वाला चेन। यहाँ आपका पैसा नहीं जाएगा, बस खुशी मिलेगी आपको, मुझे और जो भी लोग इससे एसोसिएट होंगे, समझ रहे हो? ये एक प्यारा सा चेन है। इसी के साथ चैनल पे नए हो तो हमें सब्सक्राइब भी कर देना। I'll see you guys in the next one. Peace out.